NTV Time, जनता की बात, जनता के साथ।
प्रदेश के सिंगरौली जिले के ट्रामा सेंटर में सिस्टम को शर्मसार करने वाली तस्वीरें सामने आई है। यह मृतक नवजात बच्चे के शव को ले जाने के लिए एंबुलेंस तक नसीब नहीं हुई। लचर स्वास्थ्य व्यवस्था से मजबूर होकर पिता मोटरसाइकिल की डिग्गी में शव लेकर मदद के लिए कलेक्टर के पास पहुंच गया। कलेक्टर ने उचित कार्यवाही का भरोसा दिया है। सिंगरौली जिले के जिला अस्पताल ट्रामा सेंटर में किस तरह की बदहाल व्यवस्था है, इसकी एक बदहाल तस्वीर यहां आज देखने को मिली है, जहां 17 अक्टूबर को दिनेश भारती अपनी पत्नी मीना भारती को लेकर सिंगरौली के जिला अस्पताल पहुंचा था पत्नी की डिलीवरी कराने के लिए, लेकिन पहले यहां पदस्थ स्टाफ ने अस्पताल की डॉक्टर सरिता शाह ने प्रसव कराने की वजह महिला को शासकीय चिकित्सक से निजी क्लिनिक उसे भेज दिया और पाँच हजार रुपये भी ले लिए गए। लेकिन जब उन्हें यह पता चला कि बच्चे की कोख में ही मौत हो गई है तो उसे वापस जिला अस्पताल भेज दिया और वहां उसकी डिलीवरी करवाई गई। मृत बच्चे का जब जन्म हुआ तो परिजनों ने एम्बुलेंस की मांग की, हम अपने बच्चे को अपने गांव ले जाकर उसका अंतिम संस्कार कर सके। परिवारजनों को इस बेलगाम सिस्टम ने एम्बुलेंस तक मुहैया नहीं कराई, जिसके बाद पिता दिनेश भारती मृत बच्चे को अपनी मोटरसाइकिल की डिग्गी में डालकर कलेक्ट्रेट पहुंच गए और कलेक्ट्रेट को अपनी फरियाद सुनाई, जिसके बाद सिंगरौली कलेक्टर आरआर मीना ने पूरे मामले की जांच एसडीएम को तुरंत आदेश दिए हैं। अब देखना यह होगा कि इस मामले में क्या कुछ निकलकर सामने आता है और बदहाल स्वास्थ्य व्यवस्था पर कोई फर्क पड़ता है या नहीं।